बेंगलोर फ़ेमस है किस चीज़ के लिए? अपने मौसम के लिए। बेंगलोर आईटी उद्योग के लिए फ़ेमस है, मौसम के लिए है, और सबसे बदनाम वहाँ का जाम लगना है कि बेंगलोर अचानक से डेवलप हुआ है। अब कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर है जिसे आप जान रहे होते हैं। अब जैसे यहीं पे देखेंगे पश्चिमी घाट पे, तो यहाँ पर्वत है, नाम है उसका पश्चिमी घाट। क्या नाम है? पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट। तो बारिश होती है तो इस साइड होगी, यहाँ अंदर हो जाएगी, अब बाहर की ओर। अंदर वृष्टि छाया होने के कारण बारिश होगा नहीं होगा। लेकिन केरला के पास यहाँ पर एक जगह है जहां पे ये पहाड़ डाउन है, यहाँ पर्वत पहाड़ क्या है? डाउन। तो मानसून इस रास्ते घुस जाता है और बेंगलोर पहुंच जाता है। कहाँ पहुंच जाता है? बेंगलोर। तो बेंगलोर फ़ेमस है किस चीज के लिए? अपने मौसम के लिए। कहता है बेंगलोर का मौसम बड़ी अच्छा है, बड़ी सुहाना है, ये है वो है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो बेंगलोर वगैरह, बेंगलोर आईटी उद्योग के लिए फ़ेमस है, मौसम के लिए है, और सबसे बदनाम वहां का जाम लगना है। जाम इतना भयानक लगता है जिसका कोई हद नहीं, क्योंकि बेंगलोर अचानक से डेवलप हुआ है। अचानक से उन्नीस सौ पंचानवे में जैसे आईटी क्रांति आई और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इतना बढ़ने लगा कि अचानक से बेंगलोर क्या होने लगा, डेवलप होने लगा, और वहां सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री बहुत ज्यादा होने लगी। अब हर चीज की सॉफ्टवेयर चाहिए आ गया, नहीं तो रजिस्टर पलटेगा, ए, देखते हैं खाली है कि नहीं। पहले देखिएगा ना, वो दीवार पे चाबी टंगले रहेगा पचास को, पूछे खाली है कि नहीं, देखेगा ये कोई चाबी नहीं है, मतलब सब चल गया, खाली नहीं है जी। अभी क्या है, सॉफ्टवेयर है, फटाक से देखेगा यहाँ पर बता देगा इतने बजे एंट्री हुई थी तो एग्जिट कितने बजे करेगा। तो इंडिविजुअल सॉफ्टवेयर भी बहुत काम करते हैं सब। अब जैसे बड़ा होटल है तो बड़े होटल में नाश्ता क्या बनेगा ये मैनेजर डिसाइड करके उसमें जैसे अपलोड करेगा तो जो किचन एरिया होगा वहां एक स्क्रीन लगी होगी कि आज नाश्ता में क्या क्या बनेगा। बड़े फाइव स्टार होटल वगैरह में ना नाश्ता खूब ज्यादा बनता है, मतलब दो ढाई सौ कैटेगरी का नाश्ता होता है। हाँ, दो ढाई सौ से कम नहीं होता। अरे कम से कम बीस किस्म का तो फल होता है। जितना तुम फल जानते होगे वो फल होगा, जितना ड्राई फ्रूट जानते होगे काजू किशमिश वो होगा, जितना सीड्स जानते होगे बिया, नहीं देखो तरबूजा का बिया, खीरा का बिया, तो इसका बिया, ये सब इतना बिया रख ले रहता है वहां पे सीड्स, तो पचास किस्म तो यही हिला दिया यहाँ पे तो होता है वहां पे। तो लेकिन वहां भी तुम जाके देखोगे ना तो बहुत सारे आदमी क्या लेगा, तो चना ले लेगा, चना चाय ऑमलेट खा के चल दिया। क्योंकि जो उस टाइम तक गया है ना, जो एक दिन रुकने का तीस हजार चालीस हजार दे सकता है, उसके पास इतना टाइम नहीं है कि नाश्ता के पीछे समय बर्बाद करे। अरे बाप रे हाई खा लेते हैं वो कर लेते नहीं। एक टाइम एक टाइम आएगा जब आपके लिए पैसा से ज्यादा टाइम इंपॉर्टेंट रखने लगे। अच्छा <laughs> वहां पे वैसे ही लोग सरवाइव भी कर सकते हैं, <laughs> आई वाला तुम लोग पहुंच जाएगा फाइव स्टार में, नाश देगा सब, प्लास्टिक लेके जाएगा सो यहाँ या, ये मैं भरिए हो, चलो भर पेट रसगुल्ला खाएगा होगा, पांच गो रसगुल्ला प्लास्टिक में बांधेगा, रात में रोटी से खाई तो हम।